सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए।
Hello friends, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, हम राजस्थान का जो जीके है वो अपन एमसीक्यू के माध्यम से अपन पढ़ रहे हैं और हर एक क्वेश्चन को अपन डिटेल के माध्यम से अपन सॉल्व कर रहे हैं। देखिए वन लाइनर्स क्वेश्चन आंसर है, उसकी अपने सीरीज जो स्टार्ट कर रखी है राजस्थान जीके की, उस सीरीज को अपन कंटिन्यू करते हैं और आगे का जो पार्ट है उसके बारे में देखते हैं। देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में जो इंद्रप्रस्थ है वो एक औद्योगिक क्षेत्र के रूप में विकसित किया गया है, स्थापित किया गया है, वो कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो देखिए राजस्थान में जो इंद्रप्रस्थ है वो औद्योगिक क्षेत्र के रूप में कहाँ पर स्थापित किया गया है? कोटा जो जिला है राजस्थान का, कोटा जिले में, जिसको हाड़ौती क्षेत्र का जो जिला है कोटा, वहाँ पर इंद्रप्रस्थ जो है वो एक औद्योगिक क्षेत्र के रूप में स्थापित किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर जो है वो किसने कहा था? तो देखिए नदी घाटी जो परियोजनाएं हैं, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, उसमें आधुनिक भारत का जो मंदिर है वो किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर के रूप में कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंचाई परियोजना जिससे आदिवासी कृषकों को अत्यधिक लाभ पहुंचता है। तो देखिए आदिवासी जो किसान है उनको कौन सी जो सिंचाई परियोजना है उससे लाभ पहुंचता है? तो जाखम जो सिंचाई परियोजना है जो आपका प्रतापगढ़ जिला है उसमें यह संचालित है। तो जाखम जो सिंचाई परियोजना है उससे जो आदिवासी जो किसान है उनको लाभ पहुंचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा भाग इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित है? तो देखिए राजस्थान का जो कौन सा भाग है वो इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित है। देखिए फ्रेंड्स जो राजस्थान का जो मैप है वो देखिए देखने में कुछ इस तरीके से है वो। तो देखिए राजस्थान का जो मैप है, इंदिरा गांधी जो नहर आपकी वो हरिके बैराज से यहाँ से निकलती है और जो गंगानगर है वहाँ पर ये प्रवेश करती है। फिर जो आपका बीकानेर है, बीकानेर में आने के बाद जैसलमेर, इस तरीके से जो इंदिरा गांधी नहर है वो बहती है। तो देखिए यहाँ पर ये कौन सा है आपका उत्तर साइड है, ये आपकी कौन सी है पश्चिम साइड है। तो इस ये जो आपका स्थान है यहाँ पर जो इंदिरा गांधी नहर है उसका जो प्रवाह क्षेत्र है आपका वो यहाँ पर है। तो ये जो दिशा है वो कौन सी दिशा है, उत्तर पश्चिम दिशा है। तो राजस्थान का जो कौन सा भाग है वो इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित है? तो देखिए वो उत्तर पश्चिम भाग है वो इंदिरा गांधी जो नहर है उससे लाभान्वित है। देखिए आपका जो गंगानगर जिला है, गंगानगर जिला है उसको किस नाम से जाना जाता है? अन्न का कटोरा के नाम से गंगानगर को जानते हैं। देखिए गंगानगर है वहाँ से जो इंदिरा गांधी नहर है वो प्रवेश करती है, इसलिए जो अधिकांश जो सिंचाई होती है गंगानगर में, जो सौ परसेंट जो सिंचाई होती है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सौ परसेंट सिंचाई नहरों से करने वाला जिला है वो कौन सा है राजस्थान का? तो कौन सा है वो गंगानगर जिला ही है। देखिए गंगानगर को है वो अन्न का कटोरा के नाम से भी जानते हैं, इसलिए ये भी आप ध्यान रखना, अन्न का कटोरा है वो किसको कहते हैं? गंगानगर को कहते हैं। सौ प्रतिशत सिंचाई यहाँ से नहरों से होती है। ओके, देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है, जो आपकी रेड क्लिफ लाइन है, जो हिंदूमल कोट से जो प्रारंभ होती है वो भी आपका कहाँ पर है? ये गंगानगर में ही स्थित है। और देखिए एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है गंगानगर के बारे में, जो गुरुद्वारा जो बुढ़ा जोहड़ है वो आपका कहाँ पर है? तो गुरुद्वारा जो बुढ़ा जोहड़ है वो आपका कहाँ पर है?
गंगानगर जो जिला है उसी में गुरुद्वारा बुढ़ा जोहड़ है वो स्थित है। और देखिए अमेरिकन जो कपास है उसका सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है वो आपका कहाँ पर होता है? श्री गंगानगर में ही होता है। इसलिए देखिए गंगानगर के बारे में कई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन सीधा सीधा पुटअप होता है, इसलिए आप इनको ध्यान में रखना। अन्न का कटोरा के नाम से भी गंगानगर को जानते हैं। और देखिए सौ परसेंट जो सिंचाई होती है वो नहरों से कौन से जिले में होती है? गंगानगर में होती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा का जो हिंदू मलकोट नाम की जो जगह है वहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो रेड क्लिफ लाइन है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर वो गंगानगर से प्रारंभ होती है। जो गुरुद्वारा बुढ़ा जो है वो आपका कहाँ पर है? गंगानगर में स्थित है। और अमेरिकन कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है वो राजस्थान में गंगानगर जिले में होता है। गंगानगर जो हनुमानगढ़ जिला है उसमें अमेरिकन कपास का उत्पादन होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो अमेरिकन कपास का गंगानगर जिले में होता है। तो देखिए राजस्थान का कौन सा भाग है वो इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित होता है? तो उत्तर पश्चिम वाला जो हिस्सा है वो इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा खनिज पत्थर जो राजस्थान में सर्वाधिक कुल विक्रय मूल्य अर्जित करता है? तो देखिए राजस्थान का ऐसा कौन सा खनिज पत्थर है जो सबसे ज़्यादा जिसको बेचने पर है वो आय होती है? तो राजस्थान का ऐसा कौन सा खनिज पत्थर है जो संगमरमर है, यानी कि राजस्थान का जो संगमरमर है वो उसको बेचने पर सबसे ज़्यादा आय होती है, इसलिए संगमरमर है वो सबसे अधिक जो कुल विक्रय मूल्य है उसमें शामिल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह क्या उत्पादन है, यानी कि वह कौन सा उत्पादन है जो चूरू, बीकानेर और गंगानगर जो पट्टी है उसमें बहुतायत में पाया जाता है। चूरू, बीकानेर और जो गंगानगर पट्टी है उसमें बहुतायत में पाया जाता है, जो कि क्या है, पर्यावरण प्रदूषण से उसका मतलब कारण है, पर्यावरण प्रदूषण होने में उसका योगदान होता है। और देखिए मिट्टी की उर्वरकता को बढ़ाने में काम आता है। पर्यावरण प्रदूषण होता है लेकिन मिट्टी की उर्वरकता उसको बढ़ाने में भी वो काम आता है। और गुणात्मक संवर्धन यानी वैल्यू एडिशन के उपरांत उसका उपयोग जो है वो स्वास्थ्य और निर्माण क्षेत्र में होता है। तो देखिए वो कौन सा उत्पादन है, वो है जिप्सम का उत्पादन। देखिए राजस्थान में जो जिप्सम का उत्पादन होता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? आपका नागौर जिले में होता है। नागौर जो जिला है वहाँ पर आपका जिप्सम का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के नाथरा की पाल उदयपुर क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो देखिए नाथरा की जो पाल है, जो उदयपुर का जो स्थान है वहाँ पर लोह अयस्क बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। तो नाथरा की पाल आपकी कहाँ पर है? उदयपुर में है। और वहाँ पर कौन सा खनिज निकलता है? लोह अयस्क वहाँ पर निकलता है। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका जो नाथरा की पाल है इसी तरीके से कुछ आपको ये नाम है इस तरीके से इधर दे दिए जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपके जिले के नाम है वो भी इस तरीके से दिए जाते हैं। और बाद में आपसे कहा जाता है कि सुमेलित कीजिए, तो सुमेलित करने वालों में भी से भी ये जो आपके स्थान है और वो जिले हैं उनका क्रम है वो भी कभी-कभी दिया जाता है। तो आपको ये ध्यान में रखना है जो नाथरा की पाल है वो आपका कहाँ पर है? उदयपुर जो जिला है उसमें स्थित है। ओके, तो नाथरा की पाल उदयपुर में है और कौन सा खनिज यहाँ पर मिलता है? जो लोहा है इसका उसका उत्पादन यहाँ पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा शहर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो देखिए सबसे ज़्यादा जो सीमेंट का उत्पादन होता है राजस्थान में वो कहाँ पर होता है? चित्तौड़गढ़ जो आपका जिला है उसमें राजस्थान में सीमेंट का सबसे बड़ा ये उत्पादक जिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस क्षेत्र में तांबे की खान है? तो देखिए तांबे की जो खान है वो आपका राजस्थान के कौन से जिले में, शायद सभी को पता होगा, खेतड़ी जो स्थान है झुंझुनू में जो स्थित है वहाँ पर जो तांबा है वो सबसे अधिक मात्रा में निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कहाँ पर है? तो देखिए शीशे की जो सबसे बड़ी खान है राजस्थान में वो आपकी कहाँ पर है? जो आपका जावर स्थान है जो उदयपुर में है वहाँ पर क्या है, शीशे की सबसे बड़ी खान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेयरी और खाद्य विज्ञान प्रौद्योगिकी जो महाविद्यालय है वो राजस्थान का एकमात्र महाविद्यालय है, ये कहाँ पर स्थित है? देखिए डेयरी और खाद्य विज्ञान जो प्रौद्योगिकी महाविद्यालय है वो राजस्थान का एकमात्र महाविद्यालय है, वो कहाँ पर स्थित है? जो आपका उदयपुर जो जिला है वहाँ पर ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बांध मिट्टी से बना हुआ है? तो देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होता है, कौन सा बांध है वो मिट्टी से बना हुआ है? तो देखिए आपका जो पांचना बांध है वो मिट्टी से बना हुआ बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? तो देखिए राजस्थान में जो जीवन धारा योजना जो संचालित की जा रही है उसका संबंध किससे है? सिंचाई और कुओं के निर्माण से है। सिंचाई और कुओं के निर्माण से है जीवन धारा योजना का संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का श्रेष्ठ जस्ता व सीसा अयस्क जो भंडार है वो कहाँ पर है? देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, न केवल आपका राजस्थान का और न केवल इंडिया का, बल्कि इसमें पूछा है कि एशिया का सबसे श्रेष्ठ, यानी एशिया जो आपका महाद्वीप है, पूरा जो कॉन्टिनेंट है उसकी बात हो रही है, उसमें जो जस्ता और जो सीसा है उसका अयस्क का जो भंडार मिला है वो कहाँ पर है? तो देखिए भीलवाड़ा का जो क्षेत्र है रामपुरा आगुचा, भीलवाड़ा का जो रामपुरा आगुचा जो क्षेत्र है वहाँ पर सीसा और जो जस्ता है उसका अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है एशिया महाद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सोने की खोज का कार्य है वह कौन से जिले में प्रगति पर किया जा रहा है? तो देखिए राजस्थान में जो सोने की खोज है उसका कार्य भी किया जा रहा है, कौन से जिले में किया जा रहा है? बांसवाड़ा जो जिला है उसमें किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में विस्तृत रूप से प्राप्त जो अज्वलित जो खनिज ईंधन है वो कौन से हैं? तो राजस्थान में जो विस्तृत रूप में प्राप्त जो अज्वलित ईंधन है तो वो कौन सा खनिज है? वो अभ्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका उपयोग मिट्टी की लवणता और क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन है? देखिए मिट्टी की जो समस्या है, लवणता है, उसको दूर करने के लिए और जो क्षारीयता है उसकी समस्या को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? जिप्सम का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन खनिजों के उत्पादन में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है वो कौन सा है? तो देखिए वो कौन से खनिज हैं जिनके उत्पादन में राजस्थान है वो देश में एकाधिकार रखता है, देश में प्रथम स्थान रखता है? तो देखिए वो है जिप्सम। जिप्सम के उत्पादन में राजस्थान है वो देश में प्रथम स्थान रखता है। रॉक फॉस्फेट और जो टंगस्टन है उसके उत्पादन में राजस्थान है वो भारत देश में प्रथम स्थान के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान के बीकानेर जैसलमेर शहरों से होता हुआ पंजाब से गुजरता है? तो देखिए वो कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो राजस्थान में बीकानेर से भी होकर गुजरता है, जैसलमेर से होकर गुजरता है और बाद में जो आपका पंजाब राज्य है वहां पर गुजरता है। तो देखिए जो राष्ट्रीय राजमार्ग जो पंद्रह है, राष्ट्रीय राजमार्ग जो पंद्रह है वो राजस्थान में बीकानेर से जैसलमेर से होता हुआ बाद में गुजरात जाता है। देखिए ये जो आपका राष्ट्रीय राजमार्ग जो एन एच पंद्रह है ये क्या है, आपका लॉन्गेस्ट जो नेशनल हाईवे है उसकी श्रेणी में आता है। और देखिए जो स्मॉलेस्ट जो आपका एन एच है वो कौन सा है, अगर आपके कभी एग्जाम में पूछ लिया जाए तो देखिए वो है इकहत्तर बी। इकहत्तर बी है वो आपका केवल और केवल आपका पाँच किलोमीटर है, इसलिए ये भी ध्यान में रखना जो सबसे छोटा जो नेशनल हाईवे है कौन सा है, इकहत्तर बी है, केवल और केवल पाँच किलोमीटर। और देखिए सबसे बिजी जो नेशनल हाईवे है, कभी कभी आपके एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चन पुटअप हो जाए कि जो सबसे व्यस्ततम नेशनल हाईवे है राष्ट्रीय राजमार्ग वो कौन सा है, तो देखिए वो आपका है एन एच आठ। एन एच आठ जो है वो क्या है, सबसे व्यस्ततम हाईवे है। और इसकी अगर टोटल लंबाई की अगर अपन बात करें तो इसकी टोटल लंबाई है छः सौ इक्यासी किलोमीटर, छः सौ इक्यासी किलोमीटर एन एच आठ है उसकी टोटल लंबाई है। ओके, तो देखिए इसको आप ध्यान में रखना। अपना जो क्वेश्चन था वो ये था कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो बीकानेर जैसलमेर शहरों से होता हुआ पंजाब से गुजरता है। तो देखिए ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग जो पंद्रह है वो गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो मुसलमान दुर्ग पद्धति से बना हुआ है। तो देखिए राजस्थान का वो एकमात्र दुर्ग ऐसा कौन सा है जो मुसलमान दुर्ग पद्धति से बना हुआ है, तो देखिए वो है आपका मैग्ज़ीन दुर्ग। देखिए मैग्ज़ीन दुर्ग है वो आपका एकमात्र मुस्लिम पद्धति से बना हुआ दुर्ग है। और देखिए मुस्लिम ये जो आपका मैग्ज़ीन दुर्ग है इसका अगर निर्माण की अगर अपन बात करें तो इसका निर्माण किया था ये जो आपका मुगल जो सम्राट था अकबर, उसने इस मैग्ज़ीन दुर्ग का निर्माण करवाया था। देखिए ये जो आपका मैग्ज़ीन दुर्ग है वो आपका कहाँ पर है, जो राजस्थान का जो अजमेर जिला है वहाँ पर ये मैग्ज़ीन का दुर्ग स्थित है। इस मैग्ज़ीन दुर्ग की जो नींव रखी थी वो किसने रखी थी, दादू दयाल ने रखी थी। दादू दयाल नाम के जो संत हुए थे उन्होंने इस मैग्ज़ीन दुर्ग की नींव रखने का कार्य किया था। और इस मैग्ज़ीन दुर्ग को आपका अकबर का किला इसी को कहते हैं, अकबर का दौलत खाना के नाम से भी इस मैग्ज़ीन दुर्ग को ही जाना जाता है। ये राजस्थान का एकमात्र ऐसा दुर्ग है जो कि मुस्लिम जो दुर्ग निर्माण की जो पद्धति है उस मतलब पद्धति में ये बना हुआ है। देखिए मुगल सेना जो थी अकबर जो थी मुगल सेना मान सिंह के नेतृत्व में जो मुगल सेना ने जो हल्दीघाटी के युद्ध की जो तैयारियां की थी वो इस मैग्ज़ीन के दुर्ग में ही की थी। और देखिए अंग्रेज अधिकारी था एक Thomas Roe, sir Thomas Roe अंग्रेज अधिकारी था, उसने एक मुगल सम्राट था जहांगीर, उससे मुलाकात की थी इस दुर्ग के अंदर, मैग्ज़ीन दुर्ग के अंतर्गत वो की थी दस ये जनवरी सोलह सौ सोलह ईस्वी को इसी मैग्ज़ीन दुर्ग में सर थॉमस रो ने अंग्रेज ये जो आपका था मुगल सम्राट जहांगीर से मुलाकात की थी। और देखिए इस मैग्ज़ीन दुर्ग को सन उन्नीस सौ आठ ईस्वी में सन उन्नीस सौ आठ ईस्वी में इस मैग्ज़ीन दुर्ग को राजपूताना संग्रहालय के रूप में भी परिवर्तित कर दिया गया। इसलिए ये भी आप ध्यान में रखना, अगर इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि राजपूताना संग्रहालय जो है वो राजस्थान में कौन से जिले में स्थित है और कौन ऐसा है, तो देखिए वो मैग्ज़ीन दुर्ग ही है। उन्नीस सौ आठ में इसे राजपूताना संग्रहालय में परिवर्तित कर दिया गया। और भी देखिए मैग्ज़ीन दुर्ग के बारे में कई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं, इसके लिए मैंने आपको अलग से एक वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है जो राजस्थान के दुर्गों की सीरीज है, उसमें मैंने आपको मैग्ज़ीन दुर्ग के बारे में टोटल आपको बताया, उसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से इसके बारे में ज़्यादा स्टडी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये थे बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो राजस्थान जीके से थे, आपकी RPSC LDC में पूछे जाने की संभावना है, टेक्निकल हेल्पर की जो भर्ती है उसमें भी आ सकते हैं, और जो राजस्थान की जो पुलिस सब इंस्पेक्टर की जो एग्जाम है उसमें भी राजस्थान जीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उसमें भी इन क्वेश्चनों को रिपीट हो सकता है। सारे क्वेश्चन एक ना एक इंपॉर्टेंट है, वो सारे एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक वाले काले बटन को जल्दी से नीला कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो, तो इसे अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and keep learning.